neelam''s kitchen में स्वागत है आपका। और आज हम बनाने जा रहे हैं chhole kabab. जी हाँ, ये बहुत ही आसान रेसिपी है और इसका मेन इंग्रेडिएंट है वाइट छोले। और आप चाहें तो इनको फ्रीज़ करके फ्रीज़र में एक महीने तक रख सकते हैं और जब भी मेहमान आए तो आप इन्हें झटपट बना सकते हैं। तो चलिए रेसिपी को शुरू करते हैं। मैंने यहाँ पर दो कप वाइट छोले लिए। अब मैं इन्हें अच्छे से धो लूँगी और इनको पूरी रात के लिए या फिर कम से कम पाँच घंटे के लिए हम अलग रख देंगे ताकि ये फूल जाए। अब मैं इन्हें साइड में रख देती हूँ और पाँच घंटे हो चुके हैं। अगर आप रात भर भिगोएंगे तो ज़्यादा अच्छा है। और अब ये फूल चुके हैं। ये देखिए थोड़े से सॉफ्ट हो चुके हैं। ये देखिए ये थोड़े सॉफ्ट हो चुके हैं अब। तो अब हम इनको ग्राइंड कर लेते हैं। ग्राइंड करने के लिए मैंने मिक्सर ग्राइंडर में ये छोले डाले। छोले डालते वक्त आप इसका पानी बिल्कुल निकाल दीजिए। हम पानी को साथ में नहीं डालेंगे। अगर थोड़ा बहुत पानी चला गया तो कोई बात नहीं, पर ज़्यादा पानी नहीं होना चाहिए। अब मैंने यहाँ पर बारह लहसुन की कलियाँ ली। आप चाहें तो कमियाँ ज़्यादा कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने दो हरी मिर्च ली और साथ ही थोड़ा सा अदरक लिया। इसे मोटा मोटा काटा हुआ है अदरक को, ये भी मैंने इसमें डाल दिया। साथ में मैंने लिया रोस्ट किया हुआ जीरा और सौंफ, इन दोनों को मिलाकर पीसा है मैंने। आधा चम्मच गरम मसाला, एक चम्मच नमक, एक चम्मच चाट मसाला, एक चम्मच छोले मसाला। अब हम इसको ग्राइंड कर लेते हैं। तो चलिए अब इसे ग्राइंड करते हैं। ये देखिए, ये दरदरा पीसना है हमें, बहुत पतला नहीं पीसना है और ये बहुत पतला पीसेगा भी नहीं। तो अब हमने इसे पीस लिया। इसे पीसने में थोड़ा सा टाइम लगेगा। अब हम इसे एक बोल में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। ये देखिए कितना थिक है, इसके अंदर बिल्कुल भी पानी नहीं था और थोड़े बहुत छोले के चंक्स भी, दाने भी इसमें रह गए हैं, तो कोई बात नहीं। तो अब हम इससे बनाएंगे टिक्की। हमने इसमें से एक पोर्शन लिया। आप हर बार बराबर पोर्शन ही लेंगे ताकि बराबर साइज की टिक्की बने। अब हम इसे शेप दे रहे हैं हल्के हाथों से, ज़्यादा हार्डली इसे प्रेस नहीं करना है, आराम से इसको एक शेप दे दी जाएगी। और अगर आप शेप देने में आपको दिक्कत आ रही है तो आप इसके अंदर बेसन को थोड़ा सा भून कर भी डाल सकते हैं। देखिए ये आसानी से बन गई है। इसमें पानी बिल्कुल नहीं था, इसी वजह से ये आसानी से बन गई। और इसी तरह से अब हम सारी टिक्की बना लेंगे। आप जैसी भी शेप इसे दे सकते हैं। ये देखिए कितनी थिक है ये। और अब हमने सारी टिक्की बना ली। अब हम लेंगे थोड़ी सी सूजी, या फिर आप चाहें तो ब्रेड क्रम्स भी ले सकते हैं। हमने इसे सूजी में लपेट लिया टिक्की को अच्छे से, ताकि ये फ्राई करते वक्त फटे नहीं।
ये देखिए, अच्छे से चारों तरफ से हमने सूजी में इसे लपेट लिया है। इसी तरह से हम सारी टिक्की को इसी तरह से कोट कर लेंगे। फटाफट कर लेते हैं इसे, कहीं से छूटे नहीं, वरना फ्राई करने में दिक्कत होगी। अब ये सब कोट हो चुकी हैं। तो यहाँ पर मैंने आधा काजू लिया और हर एक कबाब के अंदर एक एक काजू लगाया इस तरह से। उसे जेंटली प्रेस करेंगे नीचे और साइड में से थोड़ा सा ठीक कर देंगे उंगली की मदद से। इसी तरह अब हम सब में लगा देते हैं। इस तरह से काजू लगाने से कबाब और भी सुंदर दिखाई देंगे। अब मैंने यहाँ पैन में ऑयल थोड़ा सा गर्म किया, रिफाइंड ऑयल मैंने यूज़ किया है। आप चाहें तो घी में भी पका सकते हैं। और अब हम इसको शैलो फ्राई करेंगे। पहले हम एक साइड से पकने देंगे इसे थोड़ी देर, तीन से चार मिनट तक, और जब ये एक तरफ से गोल्डन ब्राउन हो जाए तो हम इसको पलट देंगे। अब मैंने साइड में और डाल लिए और इन्हें अच्छे से पकने देंगे। शैलो फ्राई करने की वजह से इनका फटने का डर भी नहीं रहता है। ये देखिए अच्छे से पक चुका है, अब दोनों तरफ से गोल्डन ब्राउन हो चुका है। तो अब हम इन्हें बाहर निकाल लेंगे और हमारे कबाब तैयार हैं सर्व करने के लिए। अगर हमें इन्हें फ्रीज़र में रखना है तो हमें आधे टाइम के लिए इसे फ्राई करना होगा। ये देखिए मैंने और कबाब डाले, इन्हें अब मैं फ्रीज़र में रखूंगी। तो हमें इन्हें गोल्डन ब्राउन नहीं करना है, इन्हें हम थोड़ा ही पकाएंगे, एक तरफ से थोड़ा सा पका के दूसरी तरफ से भी। ये देखिए ये हाफ फ्राई है और अब हम इनको निकाल लेंगे। तो हमारे कबाब रेडी हैं खाने के लिए। और ये कबाब हैं जो हम फ्रीज़र में रखेंगे। आप इन्हें एक महीने तक स्टोर करके फ्रीज़र में आसानी से रख सकते हैं। ये देखिए ये पका हुआ है और ये हाफ फ्राई है। जो पूरा फ्राई किया हुआ है वो किस तरह से गोल्डन ब्राउन हो गया है और जो हाफ फ्राई है वो प्रॉपर गोल्डन ब्राउन नहीं हुआ है, उससे आधे टाइम में हमने इसे पकाया है। तो आप इसको अब एक एयर टाइट कंटेनर में बंद करके फ्रीज़र में रख सकते हैं। ये देखिए मैंने सारे कबाब एक डब्बे में रख दिए। एक के बाद एक सावधानी से रखिएगा वरना ये टूट भी सकते हैं। अब हम इसे बंद करेंगे और फ्रीज़र में रख देंगे। तो थी ना ये बहुत ही आसान रेसिपी। आप इसे ग्रीन चटनी या इमली की चटनी किसी के साथ भी खाएं। जब आपको फ्रीज़र वाले कबाब तलने हो तो आप उसे निकालिए और दोबारा से उसे शैलो फ्राई कीजिए और अपने गेस्ट को गर्मा-गर्म परोसिए। ये खाने में बहुत ही टेस्टी है। आपको ये रेसिपी ज़रूर पसंद आएगी।